बीच अगली खबर की बात करते हैं। जयपुर से अगली खबर है, जहाँ राज्यवर्धन राठौड़ जगतपुरा शूटिंग रेंज में, शूटिंग रेंज में राज्यवर्धन ने निशानेबाजी की प्रैक्टिस की है। राज्यवर्धन ने Facebook पर लाइव भी किया।
हटा के रहेंगे, पूरे देश के अंदर शामिल करके रहेंगे।
आइए आपको सुनाते हैं क्या कुछ कहा राज्यवर्धन सिंह राठौड़ ने।
जरूरत नहीं है 370 की। अब जिस समय जरूरत थी खत्म हो गई वो बात, अब हटने का समय है। फुल फुल। मैं शूटिंग रेंज पर हूं, सोचा यहां पर आकर यहां पर थोड़ा बहुत शूटिंग करते हुए आपसे बात करता हूं। सिर्फ आर्टिकल 370 नहीं, ये एक और धारा हटाना चाहते हैं, 124 ए। अब 124 ए आप और हमारे लिए कोई बात ऐसी बनती नहीं कि 124 ए क्या है। मैं बताता हूं क्या है 124 ए। आपको याद है जेएनयू के अंदर, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के अंदर जब वो टुकड़े टुकड़े गैंग इकट्ठा हुआ था, फुल, जब वो टुकड़े टुकड़े गैंग इकट्ठा हुआ था और उन्होंने कहा था कि भारत तेरे टुकड़े होंगे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। कौन गया था वहां पर? कौन सी पार्टी का अध्यक्ष वहां पर गया था? राहुल गांधी वहां पर गए थे। इनकी मिली भगत है इन लोगों से, इनके रिश्ते हैं इन सब लोगों से, और उन्होंने वहां जाकर उनके साथ अपना समर्थन दिया। और आज फुल, और आज ये अपने धोखापत्र में लेकर आए हैं कि हम 124 ए धारा 124 ए, जिसकी वजह से इन सब की धरपकड़ हुई थी, ये जितने देश के देश, देश को जो तोड़ने वाले हैं उनकी जो धरपकड़ हुई थी, उस कानून को हम रद्द कर देंगे। आप सोच सकते हैं? आप चाहते हैं क्या? मुझे बताइए, आप मेरे जितने भी साथी अभी आप जो देख रहे हो, आप चाहते हो कि 124 ए धारा जो देश के टुकड़े टुकड़े करना चाहे वो हटा देनी चाहिए और आतंकियों को और सहायता देनी चाहिए? फुल, मुझे बताइए, आप चाहते हैं क्या कि ये देश 124 ए धारा को हटा दे, कि ये टुकड़े टुकड़े गैंग और मजबूत हो जाएं और उसकी उन सब की और ऐसे जितने भी लोग हैं जो देश को तोड़ना चाहते हैं उनकी अध्यक्षता ये कांग्रेस की सरकार करे? ऐसी सरकार देश में हरगिज नहीं बन सकती। प्रधानमंत्री मोदी जी ने कह दिया है ये नेहरू गांधी परिवार अब इस भारत में कभी भी राज नहीं करेंगे। और इसलिए नहीं है कि हमें कोई इन व्यक्तियों से कुछ रंजिश है, इसलिए नहीं है। फौजी हैं हम और जान लगाते हैं हम देश की सेवा करने के लिए, जान गंवाते हैं हम देश की सेवा करने के लिए। हमारा पूरा परिवार वो भी त्याग और तपस्या करता है। और ऐसे के अंदर ऐसे कानून बनने दें कि 124 धारा जो देश को तोड़ना चाहे उसको उस धारा को ही हटा दें।